हेलो इश्चरण स्वागत अब का मेरे चन्ल निकीता भारनी ज़ोके साथ सिक्षक का की निक्ती को लेके अपडेट जारी हो चुका की एक एक दिन करके यहाँ पर देखिए 50 सा सिक्षा की निक्ती प्रकरिया के बारे में एक एक अपडेट आती जा रही हैं कि फाइनली जो है हमारे जहारखण में प्रात्मिक और मध्धे विद्याले में पच्छा सिक्षक की न्युक्ति को लेकि अपडेट जारी हो चुका है हमारे सिक्षा मंतरी की आदेश अनुसार चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सिक्षक की न्युक्ति होनी है यानि कि जितने भी गौर्मेंट की तरफ से न्युक्तिया निकाली जारी है सबसे बड़ी न्युक्ति जो है हमारे जार करने में जो है सिक्षक की न्युक्ति है तो 50,000 पद पिछले वर्स राज्य सरकार द्वारा सुजित किये गए थे यानि कि 2022 की अकॉर्डिंग यहाँ पर 50,000 सिक्षक के पद सुरित किये गए थे लेकिन यहाँ पर देखिए प्रात्मिक और मध्य विद्याले में 5 वर्सों से न्युक्ति नहीं हुई है पांच वर्सों से लेकर हमारे प्रात्मिक और मध्य विद्याले में कोई भी सिक्षक की न्युक्ति प्रक्रिया नहीं हुई है 50,000 पदों पर दो चरन में न्युक्ति की घोशना की गई थी यहाँ पर बताया जाता है कि दो चरण में न्युक्ति प्रक्रिया होने वाली थी पहले चरण में 25 सिख्छा की न्युक्ति होगी यानि 26 सिर फिर दूसर चरण में 25 सिख्छा की न्युक्ति होगी लेकिन दोनों मिला कि आपको पचासा सिक्षा की नियुक्ति को पूरा कर लिया जाना था लेकिन प्रात्मिक और मद्य विद्याले में सिक्षों की नियुक्ति जिलास तरिये है लेकिन जो है प्रात्मिक और मद्धे विदल में जितनी भी सिख्च की नियुक्तियां हैं वो जिलास तरिये हैं और यहां पर बताया जाता है कि इस माह नियुक्ति को लेकर अस्पष्ट हो जाएगी इस्थती जगरनात महतों ने बताया है कि जनवरी में सिख्च को की नियुक्ति को लेकि जितनी भी प्रक्रियां थी स्पष्ट कर दी जाएगी सिख्चा मंतरे जगरनात महतों ने कहा कि सरकार युवाओ के हित में फैसला लेगी नियुक्ति को लेकर वर्तमान में जो इस्थती बनी है उस पर सरकार जल देने लेगी जनवरी 2023 में इस्थती स्प्ष्ट हो जाएगी यानि कि 2023 के जनवरी माह में ही खतम होते होते स्प्ष्ट कर दिया जाएगा काव वेकंसी जाएगी कैसे वेकंसी जाने वाली है राज्य के युवाओं के हित को सुरक्षित रखते हुए ही नियुक्ति की जाएगी हाई कोड़ द्वारा निमावली रद किये जाने के बाद जो स्थती बनी है उसके बाद नियुक्ति प्रक्रियाए कैसे पूरी हो जाए इस पर प्रारंभिक चर्चा भी हुई इस माँ स्थती स्वष्ट हो जाएगी यानि कि अभी तक ये स्थती स्वष्ट नहीं की गई है कि कैसे होगा स्लेक्शन तो देखिए सबसे पहले बता देते हैं सबसे पहले जटेट कंड़क्ट कराए अब देखिए क्या कहना चाहिए यह को फारिली जो है, पूरे तरीके से स्टार्टिंग से जो है, जेटेट कंड़क्ट कराने के बाद, जो है, शिक्षक की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने चाहिए और कोई भी हमारी ग वर्मेर्मेंट बेवकुफ बनाती जा रही है, कोई भी निवक्ति नहीं ले रही है, लेकिन अब जो है, सबसे पहरे जएट है, उसके बाद निवक्तियां स्टार्ट कर दी जाएं, कोई भी पारासिक्षक की निवक्ति के यो अफवा फैला रही है, कुछ भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह सब जरा-जर कर रहा है गौष्ट हमारे सराथ हमें बैवकूफ बना कि time को है पास कर रही है सिर्फ सिर्फ क्या करें कि जेटेट कंड़क्त करा है क्यूंकि अभी तक जेटेट कंड़क्त नहीं किया गया है जितने भी बीड और डिलेट कर रहे हैं और कर चुके हैं उनके लिए आपको क्या सजा सिक्षा की नियुक्तिन लाए चलिए सारे इंफॉमेशन का मैंने क्लियर कर दिया है वीडियो अच्छी लाइक करना है पहली वाच्छा पर विजिट करें प्रेस अपडेट के साथ मिलते हैं जैसे कि और नोटिफिकर्स ना आती है मैं आपको अपडेट कराऊंगी टेली होने के बाद यह अभी तक स्थागित ही है देखिए क्या फैसल आता है आते ही मैं आपको इंफॉर्म करेंगी वीडियो इंट करते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्ट रबिक साथ मिलते हैं